दोस्तों, अब अगर आपको जो है अपने aadhaar card me mobile number को अपडेट करना है या आपको जो है अपने aadhaar card me mobile number को बदलना है, चेंज करना है, तो इसके लिए अब आपको आधार सेंटर जाने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आप जो है घर बैठे online तरीके से अपने aadhaar card me mobile number को अपडेट कर सकते हैं, अपने aadhaar card me mobile number को लिंक कर सकते हैं। आपको सिर्फ करना क्या होगा, आपको जो इस वाले फॉर्म को यहाँ पर फिल करना होगा। तो कैसे आपको जो इस वाले फॉर्म को फिल करना है, कैसे आपको ये वाला फॉर्म मिलेगा, कौन सी वेबसाइट से आपको जो है एप्लीकेशन करना है और एप्लीकेशन करने के बाद आपका जो aadhaar card है उसमें mobile number को किस तरह से अपडेट किया जाएगा, आज के इस वीडियो में सारी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। तो वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को लाइक अभी से कर दीजिए और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पे आपको इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलता रहता है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक लिंक दे दिया है, आपको इस वाले फॉर्म को फिल करना होगा। ये वाले फॉर्म पर आप कैसे आएंगे वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो यहां पर इस वाले फॉर्म को सबसे पहले हम फिल करना समझ लेते हैं। अभी यहां पर आपको अपना सैल्यूटेशन सेलेक्ट करना होगा, मिस्टर मिसेस, ठीक है ना, जो भी आपका सैल्यूटेशन आप सेलेक्ट कर लीजिए। नाम आपको यहां पर लिखना होगा आपके aadhaar card के अकॉर्डिंग। लास्ट नेम आपका जो है आपको यहां पर इंटर करना होगा। mobile number आपका यहां पर प्रोवाइड करना होगा जिसको आप अपने aadhaar card में लिंक करना चाहते हैं या अपडेट करना चाहते हैं। अगर कोई भी ईमेल आईडी आपके पास है तो ईमेल आईडी आप यहां पर प्रोवाइड कर दीजिए। यहां पर आपको अपना address line one, address line two में अपना कंप्लीट एड्रेस फिलअप करना होगा। उसके बाद यहां पर आपको जो अपने एरिया का पोस्टल पिन कोड इंटर करना होगा। यहां पर आपको जो है आपका जो भी नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस है उसको आपको जो है सिलेक्ट करना होगा, ठीक है ना। तो इस तरह से आप जो है अपना नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस आप सिलेक्ट कर लीजिए। अब जैसे ही आप यहां पर पोस्ट ऑफिस को सिलेक्ट करेंगे तो यहां पर जो भी आपका पोस्ट ऑफिस है उससे जो भी लिंक हेड ब्रांच है उसका नाम आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा। डिवीजन आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा। रेंज आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा। सर्कल में यहां पर आपका स्टेट आ जाएगा और स्टेट भी आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा। स्क्रॉल डाउन करके आप नीचे की तरफ आएंगे तो एनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, अगर आप कुछ देना चाहें तो दे सकते हैं, अदरवाइज इस वाले ऑप्शन को आप ब्लैंक छोड़ेंगे। टर्म को आप यहां पर चेकमार्क करेंगे। इस वाले कैप्चा को आपको यहां पर फिल करना है एंड सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। लेकिन दोस्तों सबमिट वाले बटन पे क्लिक करने से पहले यहां पर आपको जो है सर्विस को सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि यहां पर आपको एक सर्विस दिखाई दे रही है आधार में mobile number अपडेट की, आपको इस वाली सर्विस को यहां पर चेकमार्क करना होगा। उसके बाद ही आप जो है सबमिट करेंगे। दोस्तों वैसे तो आपको यहां पर जो है आधार से रिलेटेड दो सर्विस मिलती है, जिसमें कि आप आधार में mobile number को अपडेट कर सकते हैं, बदल सकते हैं, या आपके घर में जीरो से लेकर कोई भी पांच साल तक का बच्चा है तो उसका आप जो है नया aadhaar card भी यहां से बनवा सकते हैं। या आपको जो है दोनों काम करना है तो आप दोनों ऑप्शन को यहां पर इस तरह से चेकमार्क करेंगे। उसके बाद ही आप जो है इस वाले कैप्चा को फिल करके यहां से सबमिट कर देंगे। अब दोस्तों सबमिट करने के बाद में क्या होता है, एक्चुअल में ये वाली जो सर्विस है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के थ्रू चलाई जा रही है, जिसमें कि यहां पर आपको जो है बताया गया है कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की तरफ से update mobile number in your Aadhaar, आपके aadhaar card में अगर आपको mobile number को अपडेट करना है तो अब आपको जो है कहीं पर भी जाने की आवश्यकता नहीं है।
यहाँ पर आप जो है घर बैठे online तरीके से अपने aadhaar card को अपने मोबाइल के साथ में लिंक कर सकते हैं या आपका जो aadhaar card है उसमें mobile number को अपडेट कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर अगर आपको जो है ज़ीरो से लेकर पांच साल तक के बच्चे का नया aadhaar card बनवाना है तो उसके लिए भी आप जो है यहाँ पर एप्लीकेशन कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर इसके लिए जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है बताए गए हैं, बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए और जो भी माता या पिता है उनका aadhaar card यहाँ पर होना चाहिए। तो यहाँ पर अब आप जो है दोनों काम को इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की तरफ से करवा सकते हैं। इसके लिए जो है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ने एक सर्विस को स्टार्ट किया है आधार के साथ में मिलकर, जिसका नाम है सीईएलसी, ठीक है ना, child enrolment light client service. इस वाली सर्विस के माध्यम से आप जो है aadhaar card के दो काम कर सकते हैं, जिसमें कि ये वाली सर्विस किस तरह से काम करेगी इस पर एक कंप्लीट आर्टिकल भी यहाँ पर आपको इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने के लिए मिल जाएगा। वैसे इसका डायरेक्ट लिंक मैंने नीचे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब दोस्तों यहां पर आपको जो स्पष्ट बताया गया है कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में आपको जो दोनों सर्विस मिलती है, इसके लिए आप जो है ये वाला रिक्वेस्ट फॉर्म आप यहां पर फिल करेंगे। जैसे ही आप इस रिक्वेस्ट फॉर्म को फिल करेंगे तो आपका जो रिक्वेस्ट फॉर्म है, आपका जो भी रेंज है, जो भी सर्कल है, वहां पर इसको भेजा जाएगा। उसके बाद फिर आपका जो फॉर्म है, जो भी आपका नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस है वहां पर भेजा जाएगा और वहां से जो पोस्टमैन है, जिनको कि आधार का ID India post payment bank की तरफ से बनाकर दिया गया है, वो आपके एड्रेस पर आएंगे। और यहां पर आपको स्पष्ट बताया गया है कि सर्विस के लिए यहां पर आपको जो चार्ज लगेगा पचास रुपए चार्ज होगा, ठीक है ना। अगर आप अपने aadhaar card me mobile number को रजिस्टर्ड करना चाहते हैं तो फिफ्टी रुपीज का चार्ज आपको यहां पर पे करना होगा। ये चार्ज देकर आप जो है घर बैठे online तरीके से एप्लीकेशन कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको जो है आवेदन फॉर्म कैसे फिल करना है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, इस वाली वेबसाइट पर आना होगा। इसका डायरेक्ट लिंक मैंने आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है। जैसे ही आप यहां पर आएंगे तो आपको काफी सारे ऑप्शन यहां पर देखने के लिए मिलेंगे। उनमें से एक ऑप्शन आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगा सर्विस रिक्वेस्ट का। जैसे ही आप सर्विस रिक्वेस्ट पर आएंगे तो यहां पर आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे, एक Indian post payment bank customer का और non Indian post payment bank customer का। अगर आप जो है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के कस्टमर है तो आप जो है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट भी ओपन करा सकते हैं। आधार एपीएक्स के माध्यम से आप जो है घर बैठे पैसा भी विड्रॉल कर सकते हैं। उसके अलावा आप जो है डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट भी बनवा सकते हैं और भी काफी सारे काम आप कर सकते हैं। ये सर्विसेज यहां पर आपको बताई गई है। लेकिन अगर आप जो है non Indian post payment bank, मतलब आप जो है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के कस्टमर नहीं भी है तो भी आप जो है डोर स्टेप बैंकिंग का यहाँ पर बेनिफिट ले सकते हैं। तो आपको डोर स्टेप बैंकिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप डोर स्टेप बैंकिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने सर्विस रिक्वेस्ट फॉर्म आ जाएगा, जो कि मैंने आपको फिल करके बताया। अब आपको यहाँ पर जो है सिंपली सिलेक्ट करना है आधार में मोबाइल अपडेट करने का ऑप्शन और उसके बाद फॉर्म को फिल करके फॉर्म को सबमिट कर देना है। जैसे ही आप यहाँ से फॉर्म को सबमिट कर देंगे, आपका जो फॉर्म है सक्सेसफुली सबमिट कर लिया जाएगा और आपकी रिक्वेस्ट यहाँ पर दर्ज कर ली जाएगी। रिक्वेस्ट करने के चार से पांच दिन के बाद आपका जो भी नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस है वहां से पोस्टमैन या पोस्ट ऑफिस का जो भी एजेंट है आपके घर पर आएगा और आपके aadhaar card me mobile number को अपडेट करके या जिस किसी भी सर्विस के लिए आपने यहां पर रिक्वेस्ट डाला है उस सर्विस को जो है कंप्लीट करके चला जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से अब आप जो है घर बैठे अपने aadhaar card me mobile number को अपडेट कर सकते हैं। इसके लिए अब आपको जो है आधार सेंटर के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं है। online तरीके से आपका ये काम जो है घर बैठे ही हो जाएगा मात्र पचास रुपए के शुल्क पर। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव रही होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो, कोई भी डाउट हो, आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।
मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।